सर, बहुत बहुत धन्यवाद। मैं अब्दुल सत्तार दलवी साहब से विनती करता हूँ कि बस 2 मिनट।
मेरे बुज़ुर्ग प्रोफेसर नामवर सिंह जी, दोस्तों और अजीज़ों, मैं तो आया था कि नामवर जी को सुनूं और मुझे जो है यहाँ पर स्टेज पर बिठा दिया गया। ये मेरी खुशबख्ती थी कि मुझे आज के जलसे में ये एज़ाज़ हासिल हुआ। मैं नामवर जी को हमेशा सुनता रहा हूँ, पढ़ता रहा हूँ, उनके बारे में जानने की हमेशा कोशिश करता रहा हूँ। ये दानिश्वरी जो है, इंटेलेक्चुअलिज्म जो है, हमारे यहाँ अब शायद ख़त्म होता जा रहा है। मायूस नहीं हूँ, लेकिन ऐसे लगता है। ये आखिरी निशानियाँ जो हैं, हमें उनसे पूरा पूरा फ़ायदा उठाना चाहिए। नामवर जी ने अभी कई बार शमशेर बहादुर सिंह की शायरी के बारे में अपनी बातचीत में, गुफ्तगू में उर्दू और हिंदी के हवाले दिए। आज का जो हमारा भाषी की मंजरनामा है, लिंग्विस्टिक सिनारियो है, और हमारे मुल्क का जो सिनारियो जो है हर सतह पर, उसमें नामवर जी जो हैं और शमशेर जी एक अच्छे मुस्तकबिल की अलामत के तौर पर सामने आते हैं। इनकी पैरवी करनी चाहिए और उर्दू और हिंदी के संदर्भ में हमें मिलाने वाली दिशाओं की तरफ काम करना चाहिए। सबसे बड़ा ट्रिब्यूट शमशेर जी को शायद यही होगा कि हम उर्दू और हिंदी के जो मुख्तलिफ़ धारे हैं उनकी आइडेंटिटी को कायम रखते हुए एक मरकज़ पर आने की कोशिश करें।
अगर ऐसा हम कर सकते हैं तो ये बहुत बड़ी श्रद्धांजलि होगी। हमारे हिंदी विभाग ने जो ये प्रोग्राम, ये सेमिनार आयोजन किया है, तो मैं समझता हूँ उर्दू यूनिवर्सिटी के हवाले से इसे बड़ी ताकत मिलनी चाहिए और हम सब हिंदी प्रेमियों और उर्दू के आशिकों को एक साथ मिलकर जो है मुल्क की कौमी खिदमत करनी चाहिए। उर्दू और हिंदी दोनों को बढ़ावा मिलना चाहिए। एक मर्तबा सरदार जाफरी साहब एक हिंदुस्तानी के हवाले से, मैं तो हिंदुस्तानी का प्रेमी हूँ, गांधी आई कल्पना जो है हिंदुस्तानी की, उसी सिलसिले में वो मुझसे इंटरव्यू कर रहे थे टीवी पर महफिल यारा में। तो मैंने उनसे ये कहा था कि मैं समझता हूँ कि हिंदुस्तानी, वही सर सैयद की बात जो है ज़रा मुख्तलिफ़ अंदाज से मैंने पेश की कि हिंदुस्तान एक दुल्हन है और हिंदू और मुसलमान उसकी दो आँखें हैं। अगर एक भी आँख फूट गई तो दुल्हन कानी और भींगी हो जाएगी। मैंने इसी बात को उस मौके पर कहा था जाफरी साहब के साथ कि मैं समझता हूँ कि हिंदुस्तान के लिसानी नक्शे पर, भाषिकी नक्शे पर, लिंग्विस्टिक मैप पर हिंदुस्तानी एक दुल्हन है और उर्दू और हिंदी उसकी दो आँखें हैं। इन दोनों को की हमें कद्र करनी चाहिए और उसकी पजीराई करनी चाहिए। मैं एक मरतबा फिर कटीमनी साहब का, हिंदी विभाग का, मौलाना आज़ाद यूनिवर्सिटी का, दक्षिण भारतीय हिंदी प्रचारिणी सभा का शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने मुझे ये अवसर दिया, ये मौका दिया कि मैं आज नामवर सिंह जी के इस व्याख्यान में, उनके लेक्चर में, उनकी तकरीर के मौके पर हाजिर रह सकूं और उससे इस्तिफ़ादा कर सकूं। बहुत बहुत शुक्रिया।
डॉक्टर साहब बहुत बहुत धन्यवाद। ये जो भावना है कि हम सब एक हैं, हम सबको एक मिलकर एक होकर जाना चाहिए, ये भावना फले और फूले। आप सबका आशीर्वाद इसके लिए चाहिए। अब मैं प्रोफेसर दिलीप सिंह साहब से निवेदन करता हूं कि आप इस सत्र का धन्यवाद दे दें।
उसके बाद चाय का विराम आप।
उपस्थित साथियों, मैं प्रोफेसर नामवर सिंह को जो उनकी अभी अभी तकरीर हुई है उसके लिए हार्दिक धन्यवाद देता हूं। मुझे लगता है कि ये संस्मरण या यादों का जो काफिला, जिसे कभी कुलाचें भरती हुई हिरणी की तरह कवियों ने देखा है, कभी नदी की मचलती धाराओं की तरह देखा है, और संगम नामवर जी ने अभी हमारे सामने रखा। हम मंत्रविद्ध थे, ये आप सब महसूस कर रहे होंगे, बताने की ज़रूरत नहीं है। यादों की जो परतें हैं वो कितनी गहरी होती हैं, और इसे नामवर जी ने जिस खूबसूरती से यहाँ रखा है उसका तो कोई जवाब ही नहीं है। इस बहाने उन्होंने आधुनिक हिंदी और उर्दू साहित्य और उसके बहुत से लिखने वालों का भी हमसे तारुफ कराया, और चलते चलते उन्होंने शमशेर की एक छोटी सी कविता का जो हवाला दिया और उससे शमशेर की शख्सियत को, उनकी लेखनी को, उनके ज़हनी स्थितियों को जैसे उजागर कर दिया, वो शायद किसी बड़े से बड़े लेख में नहीं किया जाता।